और इंशाल्ला अब की बार यूवाओं के लिए जो हमारा ये भारी एरिया लगा है इसमें जो भी बचत की जमीन निकलेगी इंशाल्ला दो तीन ग्राउंड शेहर के चारों तरफ देने का काम करेंगे मेरे वालिन सहाब का वैवार एक आम आदमी गरीब आदमी कोई ठेली वाला हो वो डारेक्ट हमारे घर पे आकर आकर चेर्मेन सहाब की बराबर में बेख़ेगा बहुत समस्या रही यहां पर अब की बार इंशाल्ला उसमें जो है ठेली वालों के लिए इस्पेशल दो जगा इस नो वेडिंग बनाये जाएंगे और वहां पर ठेली की वेवस्ता कराई जाएगी यह जो पुलिस वाले और परशासन करता है यह परशासन की परशान्दी से निजाद ठेली वालों को इंशाल्ला दिलाए जाएगगा एक हमारा जिसतर पे जो है महा पे भी उसका भी सु आज हम फिर से केराना शेर में मौझूद है और पिछली दफ़ा हमने केराना के जो पिछले चेर्मेन राशिद अली जी उनकी बाइट की तो उनका इंटर्विव क्या था आज उन्हीं के बेटे आनिक उनके पुत्र हमारे साथ मौझूद है आज हम इन से वही तीखे सवाल कर हैं जो के करने चाहिए कि इस तरीके से आप यूआ है और यूआ शक्ति को आप अच्छी तरीके से पैचानते हैं कि इस दोर में यूआ क्या चाहते हैं यूआ चाहते हैं कि हमारी एजूकेशन अच्छी तरीके से केराना में हो जाए हम इदर कुछ एरिये में गए कुछ का उनकी शिकायत है कि हमारे यहां कोई स्कूल नहीं है कोई कॉलिज मेडिकल कोलिज इस तरीके के किराने में नहीं क्या आप इस पर घोर करेंगे कुछ देखे शेजाद भाई यह नगरपालिका का चुना हो गया यह चैर्मेन चुना जाता है इससे इससे कोई सरकार बदलने वा पादिया तो इन्शाललह सरकार से मिलके परशासन से मिलके उसना कुछ भारी बच्तियों में जहां प्रात्मिक विद्यालियों की जरूरत है उस पे इन्शाललह काम किया जाएगा कासिब भाई आपको एक ऐसी वज़ा बताए जो जनता आपको चेर्मेन बना सके चेर्मेन बनने के आप हकडार है एक होजा बताएए आप अपनी शेयाद भाई वजह बहुत हैं मैं व्रोगों में घूम रहे हैं आप समस्या जίο है uğों से सुन बी रहे हैं वितनर विकास कारी है मेरे वालिद साहब़े में कराया एं ऑन दोजार 1217 तक वे चेर्मेन रहे उससे पहले क्या आलत थी शहर की और उन 5 सालों में कितना बदला हुआ है जो लोग बाहर गए वे थे जो 5 साल बाद आके लोटे शहर में उनको एहसास हुआ कितना केराना बदल गया इतना कारीय कराया है आप रोड से ही अगर केराना में एंट्री करते हैं तो वहीं से बदलाओ नजर आता है और उससे लग सबसे बड़ी वज़ा मेरे वालिद सहाब का वहवार एक आम आदमी गरीब आदमी कोई रेड़ है ठेली वाला हो वो डारेक्ट हमारे घर पे आकर आकर चेर्मेन सहाब की बराबर में बैठ़ेगा कोई भी कारी ओ निशनकोच कह सकता है और जो चेर्मेन रहे जो पिछले पांच साल रहे लोगों हमारे पास साइन कराने के लिए आते थे जी वो चेर्मेन सहाब के महां गये थे वो तो मिलेनी जे वो भाहर गये है हम उनको गोलते थे बाई हमारे तो वहां पे एक साइन के लिए इतना लोगों को भूमना पड़ता था कही कही बार शक्कर लगाने पड़ते थे और हमारे यहां पे जब हम चेर्मेन रहे हमने देखा है अपने वाली साहब को काम करते हुए पांच साल जो है दो आज में हमने स्पेशल इसी काम के लिए बिठ है तो लोगों से ऐसा वहार रहा है नहीं तो चेर्मेंस जो यह रहे इनकी सबसे बड़ी यह रही लोगों समस्ये आई कि मिली नहीँ पाई पांक साल लोगों से मिली नहीं पाई लोगों कहने побरी का ना सब warfare कोईब आदमी आपे काम करा सकता है मेरे वाली साब से, यह मैं वज़े, यह मानता हूँ, इस वज़े से लोग हमें वोट दें, और यह पद है, ऐसे आदमी पे रहना चाहिए, जिसको जाके हम डालेक्टली बोल सकें, अगर बात की जाए, आपको मामले में जो है जनता दे दे आपको चेर्मेन बना दे लेकिन अगर बात की जाए विकास की एडिया पूरी में देखा जाए तो जोपडिया भी बाकी है फुलसन अगर की सड़कों का निर्मार नहीं हुआ लेकिन अगर बाहर के दिहाद के लोग तो इसको शेहर इलाके में मानते हैं आप भी चेर्मेन रहे इस व लेकिन बाहर होते हुए मेरे वालिद साब ने यहां गुलशन नगर में दस सड़के डूड़ा विभाग से बनवाई हैं वो उनकी भागदोड थी उनकी मेहनत का नतीजा था और रही आरियापुरी की बात आरियापुरी भी शहर हदूद में बागई है इन्शालला अब की ब वालिद साब को 40 साल का तजरूबा है उस काम का वो शहर में भी कराया है निकासी का काम और यह आरियापुरी में इन्शालला अब की बार पानी की निकासी का और सड़कों का पूरी तरे निस्तरान हो जाएगा और जो मकान की आप बात कर रहे हो जो लोगों की जोपड़ी ह है इन्शालला उनको जो है परदानमंत्री आवास योजना के अंतरगत वा आएंगी तूंकि वो शहर के अंदर आ गई है उनकी जो है मैनत करके विभाग में जो है और उनको जो है जरूर उनके मकान पक्के कराए जाएंगे इन्शालला मान के चल या आपने युवाओ के लिए या अपने गोशना बताई कि हम ये काम करेंगे यहां पर अगर बात की जाए केराना शहर की तो थेलिया वगेरा यानि के मजबूरी जो उनकी चलती है घरबार चलते हैं रोज़ाना की कमाई रोज़ाना का बच्चों का पेट पालन ठेली वालों की समस्या बहुत जाद है, ठेली वालों के लिए भी किया आप कुछ काम करने वाले हैं उनके घर उनको कोई वो नहीं दी घर उनके खाली करा लिए गए और उनको कोई मोज़ा कुछ ने मिला जबकि हमारे टाइम में मेरे वाली शहां उनको बोल रहे थे वह चीज नहीं हो सकी लोगों की नहीं समझ में आई लेकिन अब इन्होंने थेली वाले जो उजड गे जो ठ मिस वाले और परशासन परिशान करता है या परशासन की परिशान्दी निजहाथ ट्धिली वालों को इन्शालब दिला जाए soldiers जिमान के चलिएw आपने ठ्हिली वालों के लिएू चीज कर दी तो यूवाओ के लिए भी आप कुछ करने जा रहे हैं यहाँ पे खेलाना मैं ग्राउंड कोई है ऱी नी हम भी यहीं पे प्रदा हुए यहीं पे खेली तो यहाँ पे कोई ग्राउंड है लिह यहाँ पे हमेशा बच्छे जो है हम भी कबरुस्तान में खेलते आए या गलियों में खेलते आए तो यह समस्य हमारी खुद की साथ रही है यह दर्द हमारे अंदर है और इंशालला अब की बार युवाओं के लिए जो हमारा यह भारी एरिया लगा है इसमें जो भी बचत की जमीन निकलेगी इंशालला दो त इंशालला पका उसके जो है सोंदरिय करन करा के महां घूमने का और पार्क का इंतजाम कराए जाएगा और एक हमारा जिस्तर पे जो है महां पे भी उसका भी सोंदरिय करन करा के महां पे भी बहुत अच्छा जो है तहलने का घूमने का वो कराएंगे इंशालला अच्छा आ पाकई कहराना में जो समस्या है जनता की और यूआओ की जो एक सोच है कि आपर गराउंड होना जरूरी है, तालाबों की सफाय होने बहुत जरूरी है, ये तमाम इसे सवाला थे जो हम लोगों बीच में गए और वो हमने सवाल इन से जरूरर करने थे, तो अगर आपको लगत